Hello students, Hindi से English में translation का तरीका बहुत आसान है, यदि आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं, तो बहतर रिजल्ट पा सकते हैं किसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए पेस है, ये दूसरा वीडियो जिसमें हमने क्रिया के रूप को explain किया है तो आईए देखते हैं, वह लिखता है, ही राइटस, वह सिंगुलर है, इसलिए राइटस हो गया है जब सिंगुलर आता है, ये present independent tense है, जब सिंगुलर सब्जेक्ट आता है, तो वर्ब में S.I.S. लगा देते हैं और अगर प्लूरल है, जैसे वह लिखते हैं, तो दे राइट हो जाएगा, इसमें first form होता है, वर्ब का first form यूज़ करते हैं, क्योंकि ये प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आया है वह doctor है, he is a doctor, वह नहीं लिखता है, he does not write, अब यहाँ पर does not क्यों आया है, present indefinite tense में जब negative sentence यूज़ करते हैं, तो singular के लिए does not, और plural के लिए do not का प्रियोग करते हैं वह लिख रहे हैं, they are writing, ये present continuous tense है, तो is mr helping verb आता है, और verb का fourth form आता है, या इन जी फार्म आता है वह लिख चुका है, he has written, ये present perfect tense है, तो has और have का प्रियोग करते हैं, has singular के साथ आता है, और have plural के साथ आता है, वह लिखता रहा है, अब लिखता रहा है, जब कोई काम लगातार हो रहा है, तो babyn का प्रियोग करते हैं, he has been writing, वह बिमार रहा है, he has been ill, वह खेला, he played, तो past indefin tense है, तो verb का second form आता है, he played, उसने नहीं लिखा, he did not write, वह लिख रहा था, अब यहाँ पर देखें, did not क्यों आया है, क्योंकि past definite tense है, और past definite tense में जब negative आता है, तो did not के साथ verb का first form आता है, वह लिख रहा था, he was writing, वह लिख चुका था, he had written, वह लिखता रहा था, he had been writing, वह he will be writing, वह लिख चुकेगा, he will have written, लिख चुकेगा, मतलब काम future में समाप्त हो चुका रहेगा, वह लिख चुकेगे, they will have written, वह लिखता हुआ रहेगा, he will have been writing, मैं लिखता हुआ रहूंगा, I shall have been writing, अब देखी जब ने active और passive voice होता है, तो voice जो passive voice होता है, उसका translation कैसे होता है, लड़का पढ़ाया जाता है, अब why is taught, यहनी जब subject खुद काम ना करके, किसी के दवारा काम किया जाता है, तो वहाँ पर इस तरह का translation होता है, लड़का पढ़ाया जाता है, अब why is taught, अगर आप passive voice के रूल पढ़े होंगे, तो उसमें present indefinite tense के साथ इजह मार आता है, और वर्ब का थरद फार्म हर sentence में आता है, लड़का पढ़ाया जा रहा है, अब why is being taught, present continuous tense में, passive voice का helping verb is being, am being, are being हो जाता है, लड़के पढ़ाया जा रहा है, boys are being taught, क्योंकि boys plural है, तो आ रहा गया है, लड़का पढ़ाया जा चुका है, अब why has been taught, तो has been इसलिए आया है, क् जिन perfect tense को जब passive में करेंगे, तो has been और have been हो जाएगा, लड़का पढ़ाया गया, अब यह past tense है, past definite tense का जो passive voice होता है, उसमें was work लगता है, अब why was taught, राम पढ़ाया जा रहा था, राम was being taught, लड़का पढ़ाया जाएगा, अब why will be taught, सड़के बनाई जाएंगी, roads will be repaired, अब यह थोड़ different है, जाने को है, तो यहाँ पर is to be, यानि एक singular है, तो is to be, to be का प्रयोगों का और third form आएगा, वह पढ़ाया जाने को है, अब why is to be taught, लड़का पढ़ाया जाने को था, अब why was to be taught, लड़के को पढ़ाया जाना है, अब why has to be taught, लड़के को पढ़ाया जा पढ़ा था अब वाई है टू भी टॉट लड़का पढ़ाय जा सकता है अब वाई कैन भी टॉट लड़के को पढ़ाय जाना चाहिए था अब वाई सुट है बिन टॉट घोड़े हर जगा मिलते हैं होर्सेज अर फाउंड एवरिवेर यह सब को मालूम है इट इस नोन टू एवरिवन तो इस तरह से हमने कुछ से चीजे समझाई हैं उमीद आपको समझ में आया होगा आए के वीडियो के लिए आपको सब्सक्राइब करते हैं